नमस्कार दोस्तों, आज बनाते हैं Harabhara Kabab. हरा हरा हरा, तो पूरा हरा ही बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Harabhara Kabab बहुत ही टेस्टी होता है, एकदम शैलो फ्राई करेंगे तो डीप फ्राई भी आप कर सकते हैं। लास्ट तक देखें वीडियो को, अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें।
तो सबसे पहले क्या करना है दोस्तों, पालक को हल्का सा ब्लांच कर लेना है। ब्लांच करने से क्या होता है, इसका कलर बिल्कुल नहीं जाएगा। जस्ट एक मिनट करीब इसको उबालना है। पानी हमारा गर्म था पहले से ही, तो इसको एक बार पलटी कर देता हूँ। और ज़्यादा बॉयल करने क्या होता है दोस्तों, अगर ज़्यादा बॉयल हो जाएगा तो इसका कलर बिल्कुल ही चला जाता है। तो ज़्यादा नहीं करेंगे, बस हो गया, इसको निकाल लेते हैं। कोई भी सूप छन्नी में डालिए और फटाफट इसमें थोड़ा सा ठंडा पानी डाल लीजिए, तो इसका कलर बिल्कुल बराबर रहेगा, ग्रीन। ओके, अभी दूसरे कढ़ाई में हम क्या करेंगे, एक चम्मच तेल डाल देंगे और इसमें थोड़ा सा जीरा डाल देंगे, आठ दस लहसुन के कलियाँ, थोड़ा सा अदरक बारीक कटे हुए और दो तीन हरा मिर्ची। हल्का सा इसको चला के डाल देंगे इसमें कटे हुए बिंन्स, मटर और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा कटे हुए Capsicum, शिमला मिर्ची। तो इसको हल्का सा चलाइए और इसमें डाल देंगे हमने जब अभी बॉयल करके रखे थे ये पालक। पालक को दोस्तों क्या करना है, अच्छे से निचोड़ के फिर डालना है। बहुत ज़्यादा पानी रहने से क्या होगा, ये बहुत ज़्यादा गीला हो जाता है, तो बहुत ज़्यादा गीला नहीं करना है इसको, अच्छे से थोड़ा सा निचोड़ के बना लेंगे इसका। देखिए तैयार हो चुका है हमारा, पूरा हरा हरा ही है। तो इसको क्या करना है, थोड़ा सा ठंडा करेंगे। ठंडा करने के बाद इसको ग्राइंड कर लेंगे, अच्छा से पीस लेंगे। मिक्सी जार में डाल के बढ़िया से इसको पीस लेंगे।
बस इसको ढक्कन लगाइए और पीस लेना है। तो दोस्तों अगर रेसिपी अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और आप भी घर में बना के एक बार टेस्ट कीजिए, बहुत अच्छा लगेगा दोस्तों। कैसे लगा तो वो भी मैसेज करके बता सकते हैं। तो इसको निकाल लेंगे। देखिए अच्छे से हमने इसको पीस लिया हूँ और इसमें डाल दिया थोड़ा सा पनीर ग्रेट करके, कद्दूकस करके पनीर डाल दिया और बॉयल आलू, एक बॉयल आलू डाल दिया, धनिया पत्ता डाल देंगे इसमें, धनिया पाउडर, गरम मसाला और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। इसमें हम डाल देते हैं थोड़ा सा चाट मसाला, Optional है, आप चाहे तो डाल भी सकते, नहीं भी डाल सकते, कोई बात नहीं। और यहाँ पे रोस्टेड बेसन, थोड़ा सा भुना हुआ बेसन हमने डाल दिया और एक चम्मच कॉर्नफ्लावर, ये भी ज़रूरी नहीं है, अगर आप डीप फ्राई कर रहे हैं तो इसको डाल सकते हैं। और नमक स्वाद अनुसार। तो देखिए इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और ऐसे छोटे छोटे प्यारे बना लेना हाथ से। ये छोटे छोटे बॉल लेके हाथ में थोड़ा तेल लगा लेना, नहीं तो हाथ में थोड़ा सा चिपक भी सकता है। और इस तरह से थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, देख लीजिए बिल्कुल इस तरह से थोड़ा सा फैलाइए। और इसमें लगाएंगे एक थोड़ा सा बीच में इस तरह से काजू, देखने के लिए बहुत ही अच्छा लगता है और खाने के लिए भी। तो Bread Cramps हमारा तैयार है। इसमें हम Bread Cramps में थोड़ा सा इसको डुबा लेंगे। अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो इसको स्किप कर सकते हैं, लेकिन डालने से देखने के लिए भी अच्छा लगता है। तो फटाफट सभी को हम इस तरह से बना लेंगे। तो देखिए तैयार हो चुका है। तो कढ़ाई में हम डालेंगे देसी घी, आप चाहे तो Butter भी यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों घी या Butter ये दोनों बहुत ही अच्छा ऑप्शन है इसके लिए, इसका खुशबू बहुत ही अच्छा आता है। तो देसी घी मैं यूज़ किया हूँ और यहाँ पे बन के हमारा तैयार हो चुका था। तो इसको कर देंगे फ्राई। तो इसको हम शैलो फ्राई कर रहा हूँ, डीप फ्राई नहीं कर रहा हूँ। आप चाहे तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। एक एक करके सभी को दे देंगे। और दोस्तों रेसिपी अच्छा लगने से ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। और ऐसे धीरे धीरे एक एक करके सभी को पलटी कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों बहुत अच्छा कलर भी आया है। इसको मीडियम फ्लेम में ही पकाना है। अगर हाई फ्लेम में पकाएंगे तो कलर जल्दी आ जाएगा, लेकिन क्रंचीपन नहीं आएगा। थोड़ा सा मीडियम आंच में पकाइए तो बहुत अच्छा क्रंची होता है बाहर साइड, और अंदर में बिल्कुल आपको सॉफ्ट मिलेगा। तो देखिए दोस्तों हरा चटनी के साथ इसको सर्व कीजिए, बहुत अच्छा लगेगा।
ऐसे नए नए रेसिपी पाने के लिए मेरे साथ बने रहे।